साथियों नमश्कार है मैं आपका दोस्त वेद संदीब साथियों आज हम कुकर कास के बारे में बात करेंगे यानि इसे फूपिंग कफ या फिर सूखी खांसी कह सकते हैं तो साथियों देखते हैं वे कई वारे खांसी इतुर हो जाती है कि ऐसे लगता है जिस्वेकता में अबहुत कर वो जाता है और खांसी नाने वाड़ा जो वेक्ती है वो खांसी के करण अदमरा हो जाता है तो सातियों उसी खांसी के बारे में हम आज बात करेंगे सातियों हमें करना क्या है उस खांसी को खतन करने के लिए आप 10 ग्राम पर्वार बसम लीजिए और उसमें 10 ग्राम गोधुनती बसम मिलाईए और उसमें 5 ग्राम ताली साधी चुरन और उसमें 3 ग्राम मलेठी का सत्त मिलाईए तो यह सब चीजें आप मिलाके इसको आदा आदा चमच है जैसे लगवग दो से डाइग्राम इसकी मातरा रहेगी एक टाइम की जैसे आप इसका आदे चमच से कम लीजिए या फिर इसको ऐसा कीजिए जो चमच जो होता है अपने उसके पीछे की डंडी पे जितना है उतना स सुकी खांसी हो उसमें अराम मिलेगा और कुछ दिन रियंतर सेवन करने से आपकी खांसी है वह हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी तो साथियों नमस्टार्ट